जोते शास्त्र में बारह राशियों का जिक्र होता है बता दें आपको कि मनुश्य के जीवन में राशिवल का विशेश महत्व होता है राशी के अनुसार विक्ति के सभाव और भविश्य से जुड़ी के जानकारिया प्राप्त की जा सकते हैं वहीं आज हम अपने इस रिपोर्ट में बात करने जा रहे हैं इन चार राशियों की जिने अब खुशियां ही खुशियां मिलने वाली हैं बता दें आपको कि इन चार राशिके जात्मों का अब खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा बता दें कि जीवन में जब भी कोई काम करते हैं तो हमें उसमें नुक्सान का सामना भी करना पड़ता है तो कभी बहुत ज़्ादा भी होता है लेकिन बता दें आपको कि ये सब हमारी मेहनत के साथ साथ ग्रह और शत्र पर भी आधरित होता है जी हां इसे के चलते मानवजीवन में आने वाले समय का पता चलता है जैसे जासे ग्रह अपने इस्थान पर वर्दन करते हैं तो इसे से हमारे जीवन में कई तरह के बदलाव आते हैं बता दे आपको किस रिपॉर्ट में हम बताने जा रहे हैं इंचार अचिक के जाजकों का अब खुशी का ठीकाना नहीं रहेगा अब इनकी किस्मत माता लक्षमी की अपार क्रपा से बरसने वाली है अब इनके मान सम्मान और वैभों में भी अविश्वस्नी अवरद्धी हो जाएगी जिंदगी में बहुत जादा लाभ भी होगा वर्षों से चलिया रही परिशानियों से चुटकारा मिलेगा किसी भी काम को इतमिनान से करें तो ज़ादा बहतर होगा जिंदगी काफी ज़ादा सुखद बन जाएगी लाभ लाभ होगा सोच सी भी ज़ादा धण आने के योग बन रहे हैं तो चलिह बताते thoroughly आपको क्या खिर कौन कौन सी है His ये चार भाग इशाली राशियां, मेश राशी, धनु राशी, मकर राशी और मीन राशी जानकारी कैसी लगी? आप हमें कमिनड बॉक्स में कमिन जरूर बताएं नेक्ट नैनी प्रीछवल से शुतिक रिपोर्ट